सावनेर तहसील में पिछले आठ दिनों से भारी बारिश के कारण चार बाँध 100 प्रतिशत भरे हुए हैं। नौ बाँध ओवरफ्लो की ओर बढ़ रहे हैं। सावनेर उप विभाग में बांधों में 100 प्रतिशत पानी का भंडारण है। मौसम विभाग ने आगे भी भारी बारिश की भविष्यवाणी की है।
आगामी तीन दिनों में सावनेर के सभी उपसंभागों के जलाशयों में पानी का भंडारण और बढ़ने की संभावना है। पिछले कुछ दिनों से सावनेर तालुका के कई हिस्सों में बारिश जारी है। गुरुवार को 26.26 मिलीमीटर बारिश हुई है, जिससे लघु प्रकल्पों में कुल तेईस दशमलव आठ एक मिलीमीटर तीन मिलियन क्यूबिक मीटर पानी जमा हो गया है। जलाशय में पानी बढ़ने से जलाशय के पास के गांवों के साथ साथ किसानों और नागरिकों को भी नुकसान हो रहा है। साथ ही नदी किनारे के गांवों को अलर्ट कर दिया गया है। साथ ही जल भंडारण बढ़ने से रबी सीजन में फसलों की सिंचाई और पीने के पानी की समस्या भी दूर होने की संभावना है। चूँकि खेकरा नाला जलाशय ओवरफ्लो की दिशा में बह रहा है, इसलिए इस बाँध के सभी चार गेट खोलने के आदेश दिए गए हैं। केसर नाला तिरानवे प्रतिशत, उमरी सौ प्रतिशत, कोलार सत्यासी प्रतिशत, खेकरा नाला सौ प्रतिशत, महारकुंड बावन प्रतिशत, नागलवाड़ी सैतालीस प्रतिशत, कहना देवी इकहत्तर प्रतिशत, सुवर्धरा उनचालीस प्रतिशत, भागी महारी तैंतीस प्रतिशत, रायबासा सौ प्रतिशत, नंदा सौ प्रतिशत, खुमरी नाला सौ प्रतिशत, भागी महारी कोल्हापुरी जलाशय में तेरह दशमलव सात छह प्रतिशत जल का जमाव हुआ है, जो अगले एक दो दिनों में और बढ़ने के आसार हैं। पिछले आठ दिनों से तालुका में लगातार हो रही भारी बारिश के कारण सावनेर उपमंडल के सभी बाँध ओवरफ्लो की दिशा में हैं, जिसमें मुख्य खेकरा नाला जलाशय सौ प्रतिशत भरा हुआ है, जिसके कारण इसके चारों गेट खोले गए हैं। खेकरा नाला जलाशय से कन्हान नदी में छोड़े जा रहे पानी के कारण नदी के किनारे के ठेम्बुडो, कोची, खापा आदि सहित अन्य गांवों में पानी की बाढ़ का खतरा हो सकता है, जिसे लेकर प्रशासन द्वारा इन गांवों के नागरिकों को सतर्कता की सूचनाएँ दिए जाने की बात सावनेर तालुका सिंचन विभाग के उप अभियंता नरेंद्र निमजे ने दी। INBCN news के लिए संवाददाता किशोर ढूंढेले की रिपोर्ट।